इंडिया की एक ऐसी यूनिवर्सिटी जिसके सामने Harvard और Cambridge कुछ भी नहीं है। करीब 1600 साल पहले गुपता डाइनेस्टी के एक रूलर ने ancient नालंदा यूनिवर्सिटी को आज जो बिहार स्टेट है वहाँ established किया। इस यूनिवर्सिटी में 8 compounds, dormitories, 10 mandir, meditation halls, library, lakes और parks सब कुछ था। ये वर्ल की first residential university थी जिसमें 10,000 से जादा students और 2000 से जादा professors रहते थे। Father of Indian Mathematics आर्यभट जिन्होंने zero का concept दिया वो इसी यूनिवर्सिटी से पढ़े थे और बाद में इसके head भी थे। इस university में buddhism, vedas, logic, medicine और maths जैसे diverse subjects पढ़ाये जाते थे। Also यहाँ पढ़ना बिलकुल free था। ये university इतनी famous थी कि यहाँ China, Mongolia, Tibet, Korea, Japan जैसे देशों से लोग पढ़ने आते थे। लेकिन सैडली साथ सो साल successfully चलने के बाद एक मुगल ruler बक्तियार खिलजी ने नालंदा university में आग लगवा दी। कहा जाता है कि university library की तीन buildings इतनी बड़ी थी और उनमें रखी 90 लाग किताबें इतनी ज़्यादा थी कि वो करीब तीन महने तक जलती रही।